लक्ष्मी यक्षिनी जैसे की इनका नाम है लक्ष्मी अर्थात साक्षात भगवती लक्ष्मी होती है इन यक्षिनी को सिद्ध करना सबके बसकी बात नहीं होती है लेकिन अगर आप सच्चे दिल, सच्ची स्वध्धा से इनको सिध्ध करना चाहे तो इस सिध्ध भी हो जाती है अगर एक बार सिध्ध हो गई तो समझ लिए आपने कुबेव का ख़जाना ला लिया है और आपको जीवन भर सफलता ही सफलता इनकी साधना प्रातर कल चाय बजे की जाती है ध्यान रहे साधना के लिए बहुती पवित्र स्थान के आउशकता होती है अर्थाथ घर में बहुती पवित्र स्थान और उस मकान में कोई अपवित्र मनुष्णा जाए अगर रजस्वला स्त्री हो अर्थात जो महिलाओं में पीवेट्स के पॉलम होते हैं तो वो महिलाएं उस समय उस कमरे में ना जाए जहां पे इनकी साधना चल रही होती है इस बात का आपको विशेश ध्यान रखना है पहले आप मकान की पूरी तरह सफाई कर ले माला लटका दे और उस कमरे को सुगंधिल बना दे फिर आप साधना आवंब करे इन यक्षनी के साधना का मंत्र है लक्ष्मी कांतम कमल नैनम सिंदूर शोभा वरम भालेंद्र तिलकर ललाटम कुटम रानी वरम वर्दरायकम इस मंत्र को आपने कई बार सुना भी होगा इस मंत्र से आपको इनका जाप करना है ध्यान रहे इस मंत्र का वैसे तो कम से कम 108 बार जाप करना है लेकिन हम आपको सलहा देंगे कि आप रोज 10 माला जाप करें इस मंत्र का फॉर बेटर विजल्ट और मातावानी को एक लड़ू भोग में चड़ा है जिस समय ये आती है उस समय आपके आस पास आपको सुगंध बहुती सुगंध महसूस होने लगेगी और बहुती शांती स्थापित कर देंगी है और इनके आने से ही समझिए आपके दुख आपके कष्ट दूर समझिए और अगर ये पूर्ण रूप से आपको सिद्ध हो जाए और थाथ आप इनसे वापतालाप भी कर सके तो समझिए आपके जीवन के हर कष्ट दूर धन धानने कर ये आगमन कर देती है और जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रुख सकता है आपके धन के मारग सब के सब अपने आप खुलने लगते हैं ये जब पसंद न होती है तो साधक को मालो माल कर देती है ये लगभग 18-19 वर्ष की एक स्त्री के रुप में आती है और नाक में स्वर्ण की नत पड़ी होती है साक्षा देवी का अवतार है क्योंकि ये स्वयम मा लक्ष्मी है और कमल का फूल्द दोनों हातों में धारन किये हुए होती है तो अगर ये आपको सिद्ध हो गई पसंद हो गई तो आप समझे मालो माल आप बस कर्म कीजिए आपको सफल होना ही होना है अगर इनकी पूजा ठीक नहीं हुई आपने गलती कर दी तो ध्यान रखना आपको पूरी तरह से दरिद्ध बना के चली जाएगी इसलिए बहुत सच्चे दिल से बहुती प्रेम भाव से माल लक्ष्मी अब थात लक्ष्मी एक्षिनी की आप पूजा करिए तभी आपको सफलता प्राप्त होगी इनका मंत हम फिर से आपको एक बता देते है लक्ष्मी कांतम कमल नैनम सिंदू शोभा वरम भालेंद तिलक लाट मुकुतम वानी वरम वरदायकम